नमस्कार, डेट है आज की एक जुलाई 2023 और आज जो था वो कंडक्ट किया गया था बीएड का एंट्रेंस का exam. तो बीएड का पेपर जो था वो कंडक्ट किया गया था, इसको जो है हम डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन को देखेंगे कि क्या क्या क्वेश्चन जो था वो पूछे गए थे। सबसे पहले क्वेश्चन में बोलते हैं which scheme is initiated by state government of Himachal Pradesh to connect secretariat with the district. तो जो हिमाचल प्रदेश का सेक्रेटरीट है उसको डिस्ट्रिक्ट के साथ जोड़ने के लिए बोलते हैं हिमाचल प्रदेश सरकार के द्वारा कौन सी स्कीम शुरू की गई है। तो हमने हिम स्वयं स्कीम बहुत बार पढ़ी है कि हिम स्वयं स्कीम जो है वो हिम स्वयं स्कीम जो है वो क्या करती है कि ये नेटवर्किंग जो है वो प्रोवाइड करवाती है। तो ऑब्वियसली जब डिटेल से हम पढ़ते हैं तो यही फ़ायदा होता है कि इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। तो हिम स्वयं इसका सही आंसर हो गया। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा हिमाचल प्रदेश में पुरातात्विक खोजों का स्थान नहीं है। तो देखो नालागढ़ में भी हम पढ़ते हैं कुछ ना कुछ मिला था, सुकेती में भी पढ़ते हैं, कल्पम में भी पढ़ते हैं, परंतु धर्मपुर में कभी नहीं किताब में आपने पढ़ा होगा कि यहाँ पर कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस जो है वो देखने को मिलता है। तो ऑप्शन बी जो है वो इसका सही आंसर हो जाना था। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो गया। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं निम्न हिमाचल प्रदेश की इनमें से किस झील का आकार सोती हुई महिला के आकार के आकार का है। तो स्लीपिंग वुमेन की तरह किसका है, रेणुका झील का आकार जो है वो स्लीपिंग वुमेन की तरह जो है वो है। रेणुका झील सबसे बड़ी नेचुरल झील जो हिमाचल प्रदेश की है, ये उसकी बात हो रही है। आगे क्वेश्चन में देखें, बोलते हैं किस वंश के शासनकाल में हुनों ने हिमाचल पर आक्रमण किया था। तो जब भी हमने मिशन एलाइड में पढ़ा है तो हमने पढ़ा है कि गुप्त उस टाइम होते थे, गुप्त के कार्यकाल के दौरान जो था वो हुनों ने हिमाचल में जो था वो आक्रमण किया था। ये भी डिटेल से क्वेश्चन को डिस्कस करने का एक फ़ायदा यहाँ से निकलता है। अगला पांचवें नंबर क्वेश्चन क्या बोलते हैं, बोलते हैं सिरगुल देवता की पूजा किस जिले में की जाती है। तो सिरगुल देवता जो है वो कहाँ पर पूजे जाते हैं, सिरगुल देवता देखो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पूजे जाते हैं। इनकी कहानी भी हमने पूरी जानी है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, पांचवें के बाद छठा क्वेश्चन है, बोलते हैं हिमाचल प्रदेश का एकमात्र ऐसा समाचार पत्र कौन सा है जिसमें अलग अलग जिलों का विलोपन है। इनके जिसमें जिसमें बोलते हैं which is the only newspaper in Himachal Pradesh that has separate district pull outs. तो ये है Divya Himachal newspaper, option A सही आंसर है। इसकी कटिंग भी हम आपको प्रोवाइड करवाते हैं Telegram पर। अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं हिमाचल प्रदेश के मूल निवासी किस समूह के लोग थे। देखिए हिमाचल के जो मूल निवासी थे वो कोलारियन पीपल थे, कोलारियन लोग थे। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा, कोलारियन पीपल थे, ये आपने ध्यान रखना है। तो अगला क्वेश्चन बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सी चोटी चोटी जो है वो लाहौल स्पीति जिले में स्थित नहीं है। तो चोटियों के बारे में बहुत बार डिस्कस हुआ है, तो ये जोरकाडेन चोटी जो है लाहौल स्पीति में स्थित नहीं है। ध्यान हो तो ये चोटी हमने कहाँ पर पढ़ी है, किन्नौर में जो है वो पढ़ी है, किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में ये चोटी हमने पढ़ रखी है। तो यही फ़ायदा है कि जब मिशन एलाइड को आप डिटेल से समझते हैं तो इस तरह से क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। बोलते हैं हिमाचल प्रदेश सरकार किस योजना के तहत गरीब बच्चों के बैंक डाकघर खातों में पैसा जमा करती है। तो देखिए हिमाचल प्रदेश सरकार जो है वो बाल बालिका सुरक्षा योजना के तहत, ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। बाल बालिका सुरक्षा योजना के तहत जो है वो गरीब बच्चों के बैंक डाकघर खातों में जो है वो पैसा जमा करती है।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या पूछा गया है जी। बोलते हैं क्वेश्चन नंबर टेन में बोलते हैं शिमला में 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? ये क्वेश्चन तो शायद अभी टेट में भी पूछा गया था। तो ये अमृत का अमृत कौर थी। अमृत कौर ने जो था वो 1942 में शिमला में क्विट इंडिया मूवमेंट जो हुआ था ना, उसमें जो था वो उन्होंने लीड किया था। हमने जाना है डिटेल्स इनके बारे में। कांगड़ा के निवासी पहाड़ी गांधी जो पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा दी गई उपाधि है, ये ये जो है ये नाम किसे जाना जाता है? तो पहाड़ी इनके बेसिकली पूछ रहे हैं कि पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम किसको कहते हैं? तो बाबा कांसीराम को कहते हैं पहाड़ी गांधी। पूरा नाम हम किस तरह से पढ़ते हैं? पहाड़ी गांधी बाबा कांसीराम। तो ये डेफिनेटली यहाँ से इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में क्या बोलते हैं? बोलते हैं मोहना कहाँ का सॉन्ग है? तो मोहना की कहानी भी जानी है हमने, बिलासपुर का जो है ये सॉन्ग है, ऑप्शन डी सही आंसर है, बिलासपुर का ये सॉन्ग है। अगले बोलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बोलते हैं निम्नलिखित में से किस स्थान पर रविंद्रनाथ टैगोर ने हिमाचल प्रदेश के कुछ महीने बिताए थे? तो कुछ महीने उनके द्वारा डलहौजी में जो था वो स्पेंड किए गए थे। डलहौजी मैक्सिमम लोग देखो जो भी आए थे ना स्पेंड करने के लिए वो डलहौजी ही आए थे, और जो विजिट के लिए आते थे ऑफिशियल मीटिंग्स पर आते थे मैक्सिमम टाइम वो शिमला आए हैं। आगे बोलते हैं हिमाचल प्रदेश में दुर्लभ लाल गले वाली कब्र कहाँ मिलती है? अब इस क्वेश्चन को अगर आप इंग्लिश में पढ़ते तो इजीली सॉल्व कर देते। बोलते हैं where has been rare red necked grave have been found in Himachal Pradesh. तो बोलते हैं ग्रेव कहाँ पर मिलती है? जो रेड नेक्ड ग्रेव होती है ना, ये पोंग झील में मिलती है जब प्रवासी पक्षी यहाँ पर आते हैं। शायद ये क्वेश्चन प्रीवियस किसी exam में भी पूछा जा चुका है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में बोलते हैं वशिष्ठ गर्म पानी का झरना किस नदी के तट पर है? तो ये तो ऑब्वियस ही बात है, ब्यास नदी के किनारे जो है वो स्थित है, वशिष्ठ कुल्लू में स्थित है। अगला क्वेश्चन देखें सिक्सटीन क्या बोलते हैं? बोलते हैं अब चलते हैं HP GK ख़त्म होती है, अब नेशनल जीके चलती है, हिस्ट्री चलती है। बोलते हैं who gave the who was the guru of Kabir. तो गुरु जो कबीर जी थे उनके गुरु कौन थे? रामानंद जो था वो इनके गुरु थे। ये हमने जाना है। मैंने कहा था कि अगर इस तरह से टेट और इस तरह के एग्जाम्स की तैयारी करनी है तो आपको प्रीवियस ईयर जो हमने एच पी एस एस सी के डिटेल में पेपर डिस्कस किए हैं उनको देख के जाना, क्वेश्चन गलत हो ही नहीं सकता और वैसा ही हो रहा है। बोलते हैं which is the national aquatic animal of Himachal Pradesh. तो गैंजेटिक जो डॉल्फिन है, गंगा की जो डॉल्फिन है, गंगा नदी डॉल्फिन, ऑप्शन सी सही आंसर होगा। गैंग्स रिवर डॉल्फिन, गंगा नदी की डॉल्फिन जो है वो एक्वेटिक एनिमल है। अगला क्वेश्चन देखें क्वेश्चन नंबर 18 में क्या बोलते हैं D D T is was invented by. तो डी डी टी जो था वो किसके द्वारा इन्वेंट की गई थी? डी डी टी जो था वो मॉस्ले के द्वारा इन्वेंट की गई थी, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। एक और बात मैं बता दूं कि कोई भी क्वेश्चन अगर करेक्शन हमें करनी होगी तो मैं TELEGRAM पर करेक्शन कर दूंगा। इसके जब आंसर की आती है वो भी TELEGRAM ग्रुप पर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी।
TELEGRAM पर कैसे ज्वाइन करेंगे? TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपना TELEGRAM ओपन करना, वहाँ से at the rate all exam thirty one search करना, आपको हमारा TELEGRAM चैनल भी मिल जाएगा। अट्ठाईस हज़ार, सताईस, अट्ठाईस हज़ार के करीब लोग जुड़ चुके हैं, तो आप भी जुड़ जाना ताकि आने वाले एग्जाम्स में हेल्प मिल सके। क्वेश्चन नंबर 19 में बोलते हैं हॉटेस्ट प्लेनेट कौन सा है सोलर सिस्टम का? तो वीनस जो है वो हॉटेस्ट प्लेनेट है, वीनस हॉटेस्ट प्लेनेट है। 20 में क्या बोलते हैं? बोलते हैं entomology is the study study of, तो बोलते हैं कीट विज्ञान। हिंदी में पढ़ते तो आप पता लगा लेते कि ये इंसेक्ट की स्टडी जो है वो करता है। ऑप्शन सी सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 21 में बोलते हैं अगर कोई क्वेश्चन नहीं आता तो उसको हिंदी और इंग्लिश में हमेशा ही दोनों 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 जगह से जो है वो पढ़ना चाहिए ताकि कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। बोलते हैं शिवगोमा हवाई अड्डे का उद्घाटन हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका उद्घाटन किया था। अभ्यास सीरीज जो करंट अफेयर की चलाई है उसमें हमने कर्नाटक जो था वो पढ़ा था कि कर्नाटक में जो है ये किया गया है, ये पता होना चाहिए था। अगले क्वेश्चन में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स बहुत बार TELEGRAM पर भी मैंने क्विज डाला इसका। बोलते हैं फोर्टी सेकेंड रैंक जो है वो इसका है, फोर्टी सेकेंड रैंक इसमें इंडिया का है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स 2023 में। बोलते हैं which union ministry issued observe advisory on obligation of public service and broadcasting. तो बोलते हैं ये ऑब्वियस सी बात है, ये जो केंद्रीय मंत्रालय पूछा गया है यहाँ पर जिसने सार्वजनिक सेवा प्रसारण के दायित्व पर परामर्श जारी किए, तो ये मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन और ब्रॉडकास्टिंग ही होना था। ऑप्शन ए सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ही इसका होना था। अनुराग ठाकुर जो है वो इसके मिनिस्टर हैं प्रेजेंट टाइम में। आगे बोलते हैं 24 में बोलते हैं which city is the host of first ever G twenty culture working group. तो बोलते हैं कि जी ट्वेंटी का जो कल्चर वर्किंग ग्रुप है उसकी मेज़बानी, उसकी जो हेड है, जो भी उसकी मेज़बानी की गई है, कहाँ पर की गई है, तो खजुराहो में की गई है। ऑप्शन बी सही आंसर है। आगे बोलते हैं 25 में नेशनल साइंस डे कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को जो है वो मनाया जाता है। कभी भी गलत नहीं हो सकता था आपका, बहुत बार रिवाइज हुआ है। आगे बोलते हैं Savita who won the sports star Aces sports women of the year award plays which sport. तो सविता किस गेम, गेम से संबंधित है जिसको ये अवार्ड दिया गया है? देखो सविता जो है हॉकी खेल से जो है ये जुड़ी हुई है। ऑप्शन सी हॉकी खेल सही आंसर हो गया। 26 के बाद 27 देखें, होला मोहल्ला नाम से पता चल रहा है कि किस धर्म के साथ जो है ये जुड़ा हुआ है, किस धर्म का प्रसिद्ध त्यौहार है, तो ये सिखिज्म का है। होली के बाद ही जो है ये होता है सिखिज्म, सिख, सिखिज्म में जो है ये होता है। 28 में बोलते हैं which institution along with the United Nation women launched new programme called Fin Empower. Fin Empower जो है वो किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? बॉम्बे सिक्योरिटी एक्सचेंज बीएसई जिसको आप कहते हैं, इसके द्वारा जो है ये किया गया है। 29 में बोलते हैं भारत की पहली कार्बन तटस्थ तटस्थ पंचायत पाली किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में है? तो पाली ये जो कार्बन न्यूट्रल पंचायत है ये जम्मू कश्मीर में जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी सही आंसर, जम्मू कश्मीर सही आंसर हो गया। 30 में बोलते हैं which institution released the statistical table relating to banks in India. तो ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो करता है।
थर्टी वन अब हिंदी का सेक्शन जो है वो चलता है। तो हिंदी के सेक्शन में बोलते हैं मुहावरे का युक्ति युक्ति युक्त अर्थ नहीं है तो कौन सा नहीं है? ऑप्शन ए, छठी का राजा, ये सही नहीं है। तो अगले में बोलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में कि अभिज्ञ और अभिज्ञ ये सब युगम शब्द हैं तो इनमें भेद बताना है। तो एक होता है जानकार, एक होता है अज्ञानी, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अगले में क्या बोलते हैं? अगले में बोलते हैं कि भाववाचक संज्ञा से निर्मित विशेषण है तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री का प्यार हो जाएगा, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे देखें, देखो जब भी ये तो टेंटेटिव वे में हम डिस्कस कर रहे हैं, जब भी एचपीयू इसके आंसर की जारी करता है ना, तब भी मैं आपके साथ TELEGRAM पर शेयर करूंगा, तो ज़रूर वहां से भी चेक करना। थर्टी फोर में क्या बोलते हैं? थर्टी फोर में बोलते हैं सुपर सुपरुष में कौन सा समास है, तो इसमें कौन सा समास आ जाएगा थर्टी फोर में? थर्टी फोर में कर्मधारय समास जो है वो आ जाएगा, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। थर्टी फाइव में बोलते हैं जिसे बुलाया ना गया हो वाक्य के लिए एक शब्द है, तो जिसे बुलाया ना गया हो उसके लिए उसके लिए कौन सा शब्द होगा? उसके लिए अनाहुत शब्द होगा, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर होगा। आगे देखें थर्टी फाइव के बाद थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर है हमारे पास। थर्टी सिक्स में बोलते हैं यथाविधि का सही उत्तर बताइए, तो यथाविधि का सही उत्तर क्या होता है? यथाविधि का सही उत्तर होता है आपके पास क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स का जो है वो ऑप्शन आपके पास हो जाएगा बी, विधि के अनुसार, यथाविधि विधि के अनुसार। आगे बोलते हैं थर्टी सेवन में निम्नलिखित क्रियाओं में से कौन सी क्रिया अनुकरणात्मक नहीं है? तो अनुकरणात्मक इनमें से कौन सी नहीं है? झुठलाना, ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। सचरित्र शब्द में संधि कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी एट का जो है वो सत प्लस चरित्र, इसका सही आंसर हो जाएगा। कहाँ गया थर्टी एट? थर्टी एट देखें, थर्टी एट क्वेश्चन नंबर है हमारे पास यहाँ पर, तो इसमें थर्टी एट में जो है वो आपके पास कौन सा जाएगा? व्यंजन संधि आएगा यहाँ पर, फिर ऑप्शन बी सही आंसर है। थर्टी नाइन में बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है? तो थर्टी नाइन का गुरुपदेश जो है वो नहीं है, ऑप्शन सी सही आंसर है। फोर्टी में बोलते हैं लिखाई शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो फोर्टी में आई प्रत्यय है, इसमें आई ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। फोर्टी के बाद फोर्टी वन देखें, फोर्टी वन में बोलते हैं निम्नलिखित में से कंठ्य ध्वनि ध्वनियाँ कौन सी हैं? तो इनमें से कं जो ध्वनियाँ होती हैं ना उनका अलग अलग है, क और ख जो है वो कंठ्य ध्वनियाँ है, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। आगे देखें जी, आगे फोर्टी टू में क्या बोलते हैं, दांत का उच्चारण स्थान क्या है? दांत का उच्चारण स्थान नाक होगा, ऑप्शन ए सही आंसर है। एक और बात मैं बोल दूं कि अगर आपको डाउट लगता है ना तो पहले खुद भी चेक करें तब कमेंट करें, क्योंकि आपका कमेंट पढ़ के कोई और दूसरा फिर कन्फ्यूजन में पड़ जाता है, तो किसी को कन्फ्यूजन में भी ना डालें, ये भी ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास फोर्टी थ्री क्या है, हिंदी में कितने वर्ण होते हैं जी? हिंदी में जो है वो आपके पास फिफ्टी टू वर्ण होते हैं, ऑप्शन ए बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। खटमल शब्द, खटमल शब्द है तो क्या है ये, इसका जेंडर बताना है, पुल्लिंग है, स्त्रीलिंग है, क्या है? तो ये फोर्टी फोर का जो है वो क्या होगा आपके पास, पुलिंग इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। उसके बाद 45 देखें, 45 बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उपसर्ग रहित है? तो उपसर्ग रहित इनमें से कौन सा हो जाएगा? इनमें जो है वो कहार शब्द जो है वो उपसर्ग रहित है। ऑप्शन 45 का ऑप्शन बी सही आंसर है। 46 से 50 तक ये पैराग्राफ से आपको क्वेश्चन छांटने थे। तो 46 देखिए, 46 में बोलते हैं मनु की सूक्ति के अनुसार वृद्धावस्था में महिलाएं किसके संरक्षण में अपना जीवन व्यतीत करती हैं? तो ये करती हैं जी पुत्र के। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 46 के बाद 47 में बोलते हैं इसका क्या होगा? व्यवहारिक जो है वो हो जाएगा। जीवन के किस क्षेत्र में महिलाओं की सर्वाधिक उपेक्षा की जाती है? तो व्यवहारिक। 50 में क्या बोलते हैं? 48, उसके बाद देखें 47 के बाद तो 48 आएगा, बोल तो 48 का सही आंसर जो है वो ऑप्शन ए आरक्षण जो है वो हो जाएगा। आरक्षण इसका सही आंसर है। 49 में बोलते हैं महिलाएं निम्न में से किसकी रक्षा हेतु काली व दुर्गा का रूप ग्रहण कर लेती हैं? तो महिलाएं जो हैं वो इसका होगा स्वाभाविक, ऑप्शन बी जो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 50 क्वेश्चन नंबर में क्या बोलते हैं? 50 देखिए, महिलाओं को घर में ही कैद रखना चाहिए, यह किस मानसिकता का सूचक है? कमेंट करके बता दीजिए इसका क्या होगा। TELEGRAM पर हम कंफर्म करके आपको बता देंगे इसका आंसर, अभी आप बताएंगे इसका आंसर। 51 देखें उसके बाद अब इंग्लिश का सेक्शन चलता है, फिल इन द ब्लैंक यहाँ पर आ रहे हैं आपके पास। बोलते हैं ही he got too tired dash over work because of होगा ओ एफ वाला ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे बोलते हैं हमारे पास क्वेश्चन नंबर 52 में बोलते हैं he crossed the broken bridge dash warning in spite of होगा ओ एफ वाला ऑफ, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। आगे एंटोनियम पूछा गया है रैबिट का, तो रैबिट का एंटोनियम सोबर होता है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चूज बोला है करेक्टली स्पेलिंग आपको चूज करनी है, तो करेक्टली स्पेलिंग है इनमें से O B N O X I O U S, O B N O X I O U S, तो ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर बन जाता है। आगे बोलते हैं यहाँ पर भी करेक्टली स्पेलिंग करनी है आपको चूज, तो यहाँ पर R I D I C U L O U S होगा, option C R I D I C U L O U S ridiculous जो है वो सही स्पेलिंग होगी। 56 में बोलते हैं साइनोनियम ऑफ बाई एनुअल, तो बाई एनुअल होता है, इसका क्या होगा? एवरी टू ईयर, मतलब जो दो सालों में एक बार होता है उसको बाई एनुअल कहते हैं, ये आपने ध्यान रखना है, एवरी टू ईयर। और आगे क्या बोलते हैं, आगे बोलते हैं बोलते हैं select the most appropriate idiom, यहाँ पर ईडियम बताना है, तो रिपोर्टर्स इंटरव्यू अ डैश, यहाँ पर होगा dash man in the street, man in the street होगा, ये आपने ध्यान रखना है। आगे 58 में इसको अरेंज करने के लिए बोला गया है, इसका option D P R Q S जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 59 में बोलते हैं select the option that is passive form of the given sentence, तो passive form of given sentence इनमें से कौन सी है? ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा, the rack will be arranged by Abhay, ये इसका सही आंसर हो जाएगा। 59 के बाद 60 देखें, यहाँ पर बोलते हैं Select the word which means the same, तो इसका मतलब एक लाइन आपके पास दी गई है किस वर्ड को रिप्रेजेंट करती है। Den-, a dentist who specialises in the treatment of the gums, तो उसको बोलते हैं पेरियोडोंटिस्ट बोलते हैं उसको, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। ये आपने ध्यान रखना है। 61 में बोलते हैं कि यहाँ पर प्लू-, प्लूरल बताना है आपको, वुमेन का होगा वुमेन, डब्ल्यू ई एन होगा, एम ई एन होगा, सॉरी डब्ल्यू ओ एम ई एन, ये इसका सही आंसर होगा। आगे प्रीफिक्स बताना है आपको मेरिट का, तो डी ई इसका सही होगा, ऑप्शन सी सही आंसर होगा यहाँ पर। 63 में बोलते हैं यहाँ पर करेक्ट सेंटेंस आपको बताना है, तो यहाँ पर होगा ऑप्शन 63 का option C, would you like the glass of water, option C जो है वो सही आंसर हो गया। सिलेक्ट द ऑड वन, तो रेडियो जो है वो यहाँ पर ऑड वन है। और 65 में बोलते हैं फिल इन द ब्लैंक है, बॉयज़ लाइक प्लेइंग फुटबॉल होगा, ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर है। आगे आपको पैरा पढ़ना था और क्वेश्चन छांट कर बताने थे, तो 66 का सही आंसर क्या हो जाना था, option A more than 35% सही आंसर हो जाना था। 67 की उसी तरह अगर हम बात करते तो 67 का जो है वो क्या आंसर होना था, यहाँ पर एक्सेस हो जाना था, ऑप्शन बी सही आंसर है। 67 के बाद 68 की अगर हम बात करते तो 68 में जो है वो ऑप्शन सी लो इनकम जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 68 के बाद 69 की अगर हम बात करते तो environment factor refers to behaviour, यहाँ पर होगा लाइफस्टाइल, ऑप्शन सी सही आंसर है। 70 में बोलते हैं 70 का सही आंसर क्या होना था, यहाँ पर भी option C extra organic type जो है वो सही आंसर हो जाना था। बाकी के जो क्वेश्चन है वो थोड़ी देर में नेक्स्ट, नेक्स्ट जो पार्ट आएगा वहाँ पर जो है वो हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पार्ट आपको TELEGRAM पर भी प्रोवाइड करवा दिया जाएगा और यूट्यूब पर अगर आप सब्सक्राइब कर देते हैं तब भी आपको नोटिफिकेशन जो है वो आ जाएगी। तो नेक्स्ट पार्ट में जो है वो मिलते हैं।